Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, CLT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। एंड दोस्तों, football से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को इस वीडियो में दिया जा रहा है। यह सीरीज नंबर 74 है। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं, तो उन सभी वीडियोज को देख करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर MCQ सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है कि football खेल में हेड पास के समय शरीर के विभिन्न भाग के मांसपेशियों द्वारा इनमें से कौन गतिविधि यानी मूवमेंट प्रदर्शित किया जाता है। यानी कि जब आप football में हेड पास देते हैं उसमें आपकी मांसल्स की कौन सी गतिविधि होती है? तो दोस्तों फ्लेक्शन एक्सटेंशन होता है, फ्लेक्शन एक्सटेंशन मूवमेंट होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस खेल में खेलते समय कोई टाइम आउट नहीं दिया जाता? तो दोस्तों football में कोई टाइम आउट नहीं दिया जाता। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। football में कोई टाइम आउट नहीं दिया जाता है, ठीक है। जबकि वॉलीबॉल में एक टीम को प्रत्येक सेट में दो टाइम आउट तीस तीस सेकंड का दिया जाता है। एंड बास्केटबॉल में प्रत्येक हाफ में एक प्रथम हाफ में दो टाइम आउट और दूसरे हाफ में तीन टाइम आउट एक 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 मिनट का दिया जाता है। बट यहाँ पे दोस्तों football में कोई टाइम आउट नहीं दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, football खेल के प्रारंभ में कब खेल कब गेंद खेल में यानी प्ले इन में होता है? तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है कि गेंद अपने परिधि भर दूर आगे जाने पर खेल प्ले इन में होता है। यानी दोस्तों जब आप football का प्रारंभ कैसे किया जाता है, football का प्रारंभ कैसे किया जाता है? किक ऑफ के द्वारा। football खेल कैसे प्रारंभ होता है? किक ऑफ के द्वारा। उस समय जब आप किक ऑफ देते हैं, खेल का प्रारंभ करते हैं, तो गेंद कुछ दूरी तय करेगी, यानी अपने परिधि पर दूर जाएगी, तो माना जाता है कि वो खेल जो है प्ले इन में है, ठीक है। और उस जब किक ऑफ ले, लेने वाला खिलाड़ी जो है गेंद पर दोबारा प्रहार तब तक नहीं करता जब तक कि दूसरे खिलाड़ी द्वारा उससे खेल न लिया गया हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूढ़ गुल्लिक शब्द किस खेल से संबंध है? तो किससे है? football से।
नेक्स्ट है football, कौन सा football क्लब सबसे पुराना है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, शेफील्ड football क्लब सबसे पुराना football क्लब है। इसकी स्थापना 24 अक्टूबर अठारह को हुआ था। वेरी इंपॉर्टेंट है। सबसे पुराना क्लब football का कौन सा है? Sheffield football club. स्थापना कब हुआ था? 24 अक्टूबर अठारह को। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत का सर्वाधिक football क्लब कौन है? तो कौन है दोस्तों? Dalhousie club. Dalhousie club Bharat का सबसे पुराना football क्लब है एंड विश्व का सबसे पुराना शेफील्ड football क्लब। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि अंतरराष्ट्रीय football महासंघ फीफा का गठन किस वर्ष हुआ? तो दोस्तों फीफा का गठन किस वर्ष हुआ? फीफा का गठन 1904 में किया गया। फीफा का गठन कब हुआ? उन्नीस सौ उन्नीस सौ चार में, 21 मई 1904 को फीफा का गठन किया गया था। कब? 21 मई 1904 को पेरिस फ्रांस में फीफा का गठन किया गया था। और इसका मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? श्री गुरिन फ्रांस के थे। एंड वर्तमान अध्यक्ष कौन है? ज्ञानी इन्फेंटिनो है, स्विट्जरलैंड के वर्तमान अध्यक्ष। तो इतना आपको याद रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि डुरंड कप प्रतियोगिता किस खेल से संबंधित है? तो किससे है? football से। ये वेरी इंपॉर्टेंट है डुरंड कप दोस्तों, जैसा कि यह भारत की सबसे पुरानी football प्रतियोगिता है डुरंड कप। और यह डुरंड कप जो है 1888 में शिमला में खोली गई थी और 1888 से लेकर 1940 तक शिमला में ही आयोजित होती रही। बट 1940 के बाद दिल्ली में आयोजित होता है, यानी कि अब यह दिल्ली में आयोजित होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। यानी और अन्य football से रिलेटेड कप एंड ट्रॉफियां हैं, जैसे कि Chakola gold trophy, FIFA cup, Merdeka cup, Rovers cup, Santosh trophy जो राष्ट्रीय ट्रॉफी है, and federation cup, Nehru cup, BC Roy trophy, Subroto cup, अंतर्राष्ट्रीय Nehru gold cup, Asia cup, IFA shield, DCM cup, SAFF cup, Copa cup इससे रिलेटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रोवर्स कप किस खेल से रिलेटेड है? तो football से। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से football की सबसे पुरानी प्रतियोगिता है, तो कौन सी है दोस्तों? Durand cup. Option number A correct हो जाएगा। नेक्स्ट है संतोष ट्रॉफी का संबंध है football से।
नेक्स्ट है सुब्रतो कप किस खेल से रिलेटेड है? तो किससे है? football से। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट नेक्स्ट है नेहरू कप जुड़ा हुआ है तो किससे दोस्तों? football से। यहीं पे नेहरू ट्रॉफी बोल देगा तो हॉकी से हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। नेहरू कप है तो football, नेहरू ट्रॉफी है तो हॉकी। नेक्स्ट है चकोला गोल्ड ट्रॉफी संबंधित है, किससे संबंधित है? football से। कोपा कप किस खेल से संबंधित है? football से। नेक्स्ट है डीसीएम कप संबंधित है, किससे संबंधित है? तो football से रिलेटेड है। नेक्स्ट है football यानी कि लेने का स्थान गोल से कितने गज की दूरी पर होता है दोस्तों? तो कितने गज की दूरी पर होता है गोल से पेनाल्टी किक football में? बारह गज की दूरी पर। बारह गज यानी कि ग्यारह मीटर, यानी गोल लाइन से बारह गज यानी ग्यारह मीटर की दूरी पर पेनाल्टी किक लेने का पेनाल्टी स्पॉट होता है। एंड दोस्तों यहीं पे हॉकी में पूछेगा तो गोल लाइन से पेनाल्टी स्पॉट की दूरी कितनी होती है? तो सात गज। कितना होता है? सात गज। ठीक है। एंड वही हैंडबॉल में पूछेगा तो सात मीटर हो जाएगा। ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों पेनाल्टी किक किस खेल से संबंधित है? पेनाल्टी किक किस खेल से संबंधित है? football से। दोस्तों जैसा कि पेनाल्टी football में जितने भी शब्दावली हैं उसमें किक ज्यादातर आता है, यानी किक शब्द जिसमें प्रयोग होगा वो जान लीजिएगा football की ही बात कर रहा है। जैसे कि अन्य शब्दावलियां हैं पेनाल्टी किक, पेनाल्टी किक जैसे कि football से रिलेटेड है, एंड अन्य है penalty kick, midfield, centre, striker and free kick, dribble, extra time, indirect kick, banana kick, scissors kick, back throw in, volley, tie breaker, sudden death, corner kick, corner flag, fist, first half, second half, lawn tackle, hattrick, chief, fair charge, cross kick off, goal kick off, total golden goal, golden boot. ये शब्दावलियां हैं football से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्ट्राइकर शब्द किस खेल से रिलेटेड है? तो किससे रिलेटेड है? football से। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है कॉर्नर किक किस खेल से संबंधित है? तो किससे है? football से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, football के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो football के बारे में कौन सा कथन सत्य है? ए है कॉर्नर किक के समय विपक्षी किसी भी दूरी पर खड़े हो सकते हैं। नो, ये ऑप्शन गलत है। बी है football मैच में एक रेफरी द्वारा निर्णय होता है। सी है थ्रो इन से सीधे गोल किया जा सकता है। तो दोस्तों ये गलत है, थ्रो इन पर सीधे गोल नहीं किया जा सकता है। एंड डी है किक ऑफ से सीधे गोल नहीं किया जा सकता है, किक ऑफ से सीधे गोल किया जा सकता है। तो यहाँ पे तीनों ऑप्शन ए सी डी गलत है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। football मैच एक रेफरी के द्वारा खेला जाता है, football मैच एक रेफरी द्वारा निर्णय होता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। दोस्तों football मैच में निरीक्षण करने के लिए अधिकारियों में एक रेफरी, दो लाइनमैन, एक टेबल अधिकारी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, football मैच में टाइम कीपर के रूप में निम्नलिखित में कौन कार्य करता है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा, रेफरी। रेफरी ही football मैच में टाइम कीपर का कार्य करता है। नेक्स्ट है, football के खेल में जब अतिरिक्त समय देने के बाद मैच का कोई निर्णय नहीं निकलता तो रेफरी निम्न में से किसके द्वारा मैच का फैसला करवाता है? दोस्तों जैसा कि football मैच में क्या होता है कि जब मैच टाई हो जाती है तो पंद्रह-पंद्रह मिनट का अतिरिक्त समय दिया जाता है। और दोस्तों जब अतिरिक्त समय के बाद भी टाई रहता है तो रेफरी द्वारा पेनाल्टी किक दिया जाता है और उसमें भी टाई रहता है तो सडन डेथ नियम लागू होता है। तो यहाँ पे क्या पूछा है कि अतिरिक्त समय के बाद भी मैच का फैसला नहीं हो पाता है तो क्या दिया जाता है? पेनाल्टी किक के द्वारा फैसला होता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, यानी प्रत्येक टीमों को पांच-पांच पेनाल्टी किक दिया जाएगा और यह क्रम तब तक जारी रहता है जब तक कि ग्रंथि टूट न, टूटे न। नेक्स्ट क्वेश्चन है, football के खेल की अवधि कितनी होती है? तो दोस्तों football 90 मिनट का होता है, 45-45 मिनट के दो हाफ और 15 मिनट का बीच में, दोनों के बीच में मध्यांतर होता है।
नेक्स्ट है, football खेल में कितने नियम होते हैं? तो football खेल में कुल सत्रह नियम होते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्द नौ दंड अपराध किससे संबंधित है? तो नौ दंड अपराध football से रिलेटेड है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। दोस्तों नौ दंड अपराध football के नियम से संबंधित है। इसमें कौन कौन से नौ दंड अपराध हैं? जैसे कि इसमें से चार अपराध जो है वो हाथ से रिलेटेड है और दो शरीर से है और तीन पैर से रिलेटेड अपराध है। चार हाथ से संबंधित अपराध जैसे कि गेंद की हैंडलिंग, प्रतिद्वंदी को पकड़ना, धकेलना, मारना एंड दो शरीर से संबंधित हैं और तीन पैर से संबंधित अपराध या दुर्व्यवहार शामिल है। नेक्स्ट है, किस खेल के खिलाड़ी के द्वारा सीन गार्ड का प्रयोग किया जाता है? तो किसके द्वारा किया जाता है? किस खेल के खिलाड़ी द्वारा? football के खिलाड़ी द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, football के गेंद का वजन कितना होता है? कितना होता है दोस्तों football के गेंद का वजन? football के गेंद का वजन कितना होता है? तीन सौ छियानवे से चार सौ तिरपन ग्राम। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा, तीन सौ छियानवे से चार सौ तिरपन ग्राम। ठीक है। एंड दोस्तों इसकी परिधि कितनी होती है? तो 27 से 28 इंच होती है, यानी अड़सठ से 70 सेंटीमीटर। और इस बाल का हवा का दबाव कितना होता है? दशमलव छः छः से एक दशमलव एक के जी प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। एंड दोस्तों इसके ग्राउंड की माप क्या होती है football की? 90 से 120 मीटर, यानी एक सौ, सौ से 130 गज होता है लंबाई, और चौड़ाई 45 से 90 मीटर यानी 50 से 100 गज होता है। वहीं पे अंतरराष्ट्रीय मैचों की बात करें तो 120 गुणे अस्सी या 110 गुणे सत्तर गज में होता है एंड मीटर में 110 गुणे पचहत्तर मीटर या 100 गुणे चौसठ मीटर का होता है ग्राउंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महान football खिलाड़ी डिएगो मैराडोना किस देश का है? तो डिएगो मैराडोना किस देश का है दोस्तों? अर्जेंटीना का। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। विख्यात football खिलाड़ी डिएगो मैराडोना का जन्म अर्जेंटीना की राजधानी ब्यूनस आयर्स में लानूस नामक शहर में 30 अक्टूबर 1960 को हुआ था और FIFA player of the century पुरस्कार के लिए उन्हें इंटरनेट मतदान में पहला स्थान मिला और उन्होंने पहले के साथ पुरस्कार में साझेदारी की और 2008 में, नवंबर 2008 में अर्जेंटीना की राष्ट्रीय football टीम के प्रमुख कोच भी बने। नेक्स्ट क्वेश्चन कि football मैच में थ्रो इन के समय अन्य खिलाड़ी कितनी दूरी पर खड़े होंगे? तो दोस्तों football मैच के समय थ्रो इन के समय अन्य खिलाड़ी कितनी दूरी पर रहेंगे? तो दो मीटर, दो मीटर यानी दो दशमलव दो गज की दूरी पर होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, football में विरोधी टीम को प्रत्यक्ष किक कब नहीं दी जाती है? तो प्रत्यक्ष किक दोस्तों जानबूझकर कोई किया गया अपराध है उसके लिए दिया जाता है। तो यहाँ ऑप्शन है अनजाने में बाल हाथ से छूने पर, विरोधी को धक्का देने पर, विरोधी को मारने पर, विरोधी को ऊपर, विरोधी के ऊपर कूदने पर। तो दोस्तों यहाँ पे विरोधी को धक्का देने पर, विरोधी को मारने पर, विरोधी को ऊपर कूदने पर प्रत्यक्ष किक दिया जाएगा, यानी स्वतंत्र किक। जबकि अनजाने में बाल छूने पर नहीं दिया जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों जैसा कि जानबूझकर किए गए अपराध नौ नियम होते हैं जिसके उल्लंघन पर प्रत्यक्ष किक या उल्लंघन फाउल माना जाता है। जैसे कि किसी विरोधी को लात मारना या प्रयत्न करना लात मारने की, और विरोधी को लंगड़ी देना, विरोधी से खतरनाक ढंग से लटकाना, टकराना, और किसी विरोधी से पीछे से टकराना, विरोधी पर कूदना या विरोधी को मारना या विरोधी को पकड़ना, विरोधी को धक्का देना, गेंद को अपने हाथ अथवा भुजा से रोकना अथवा खेलना, इन सब पर फाउल दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस देश ने विश्व कप football सबसे अधिक बार जीता है? तो किसने जीता है? ब्राजील जो है अब तक सबसे अधिक बार पांच बार जीता है विश्व कप football. उसके बाद कोई जीता है तो चार बार आपका जर्मनी और इटली चार बार जीते हैं। जैसा कि दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप की शुरुआत तेरह जुलाई 1930 को उरुग्वे की राजधानी मोंटेवीडियो में हुआ था। एंड दोस्तों उसमें विजेता भी उरुग्वे ही हुआ था। एंड दोस्तों आपके एग्जाम्स में आगे पूछने वाले सवाल क्या हैं कि 2021, 2018 का फीफा वर्ल्ड कप कहाँ हुआ था? इक्कीसवां फीफा वर्ल्ड कप तो रसिया में हुआ था। और बाईसवां फीफा वर्ल्ड कप कब होगा? 2022 में, तो दोहा कतर में होगा। इसको आपको याद रखना है। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि football के खेल में गोल पोस्ट की ऊंचाई कितनी होती है? तो दोस्तों football के खेल में गोल पोस्ट की ऊंचाई कितनी होती है? तो गोल पोस्ट की ऊंचाई जो है आठ फीट होती है। कितना होता है? आठ फीट होता है, यानी कि दो दशमलव चार चार metre. Option number D correct हो जाएगा, दो दशमलव चार चार मीटर। एंड दोस्तों वहीं पे हॉकी का गोल पोस्ट कितना होता है ऊंचा? सात फुट, यानी दो दशमलव एक चार मीटर। जैसे कि दोस्तों football में गोल पोस्ट की ऊंचाई और चौड़ाई कितनी होती है? आठ फीट ऊंचा होता है यानी दो दशमलव चार चार मीटर, और चौड़ा आठ गज यानी कि सात दशमलव तीन दो मीटर होता है। वहीं पर हॉकी की गोल पोस्ट की लंबाई चार गज होता है यानी कि तीन दशमलव छह छह मीटर, और ऊंचाई सात फुट यानी दो दशमलव एक चार मीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि football में आप गोल पोस्ट का रंग कैसा देखते हैं? तो football में गोल पोस्ट कैसा रहता है? अक्सर दोस्तों सफेद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है football खेल में मैदान की लंबाई होती है कितना होता है दोस्तों? मीटर में नब्बे से एक सौ बीस मीटर होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। वहीं पे गज में पूछेगा तो सौ से एक सौ तीस गज हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि football मैदान का गोल क्षेत्र होता है। तो football मैदान का गोल क्षेत्र कितना होता है? गोल क्षेत्र छह गुणे बीस गज होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। वहीं पे पेनाल्टी क्षेत्र पूछेगा दोस्तों तो अठारह गुणे चौवालीस गज हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले एक प्रसिद्ध खिलाड़ी था, किसका? football खिलाड़ी था। एंड दोस्तों कुछ प्रसिद्ध खिलाड़ियों के नाम जैसे कि पेले हो गया, ये ब्राजील के थे, रोनाल्डो ब्राजील के थे, एंड लियोनेल मेसी अर्जेंटीना के थे, मैराडोना भी अर्जेंटीना के थे, एंड डेविस बेखम जो इंग्लैंड के थे, एंड जिडान जो है वो फ्रांस के थे। तो इन सबको याद रखना आपको जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से पेले के नाम से जाना जाता है कौन? Ronaldo, Rivaldo, Diego Maradona and Edson Arantes do Nascimento. तो कौन दोस्तों? Option number D Edson Arantes do Nascimento इसका वास्तविक नाम है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेम्बले स्टेडियम लंदन जुड़ा हुआ है, किससे जुड़ा हुआ है दोस्तों? football से। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। जैसा कि दोस्तों football से वेम्बले स्टेडियम जुड़ा हुआ है, वहीं पे लॉर्ड्स का मैदान जो लंदन में है वो क्रिकेट से जुड़ा हुआ है। तो वेम्बले स्टेडियम किससे जुड़ा हुआ है? football से। इसकी क्षमता नब्बे हजार है। वर्ष 2012 के लंदन ओलंपिक खेलों में इस स्टेडियम में football मैचों की मेजबानी की गई थी। इस स्टेडियम ने football मैच की मेजबानी की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, football मैच में खिलाड़ी को चेतावनी हेतु दिखाया जाने वाला कार्ड होता है। तो दोस्तों जो football मैच होता है इसमें सिर्फ दो कार्ड दिखाए जाते हैं, एक पीला और लाल। तो जो पीला कार्ड होता है वह चेतावनी चेतावनी होती दिखाया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। चेतावनी हेतु football में कौन सा कार्ड दिखाया जाता है? पीला। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम एशियाई खेलों में भारत ने किस देश को हराकर football चैंपियनशिप जीती? तो दोस्तों प्रथम एशियाई खेलों में किस देश को हराकर जीता था? तो ईरान को हराकर। प्रथम एशियाई खेल कब संपन्न हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में। कब संपन्न हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में। जबकि दोस्तों football ओलंपिक खेलों में भारत देश ने football में ओलंपिक खेलों में एक भी पदक अभी तक नहीं हासिल किया है। और ओलंपिक में भारत ने सबसे पहले प्रतिभाग किया था 1948 के लंदन ओलंपिक में, फिर बावन में हेलसिंकी फिनलैंड में, फिर छप्पन में तीसरी बार मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया में भाग लिया और छप्पन में ही वो चौथा स्थान प्राप्त किया था। उसके बाद आखिरी बार भाग लिया था 1960 रोम ओलंपिक में। उसके बाद आज तक ओलंपिक के लिए कोई कभी क्वालिफाई नहीं कर पाया है भारत ने, जबकि एशियाई खेलों में यह पहले ही एशियाई खेलों में इन्होंने ईरान को हराकर football चैंपियनशिप जीता जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑफ साइड नियम किस खेल से रिलेटेड है? तो ऑफ साइड किससे रिलेटेड है दोस्तों? football से। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले football खिलाड़ी का नाम क्या है दोस्तों? तो पीके बनर्जी जी को 1961 में मिला है। और अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब हुआ है? 1961 से ही। एंड दोस्तों उन्नीस सौ बासठ में तुलसी बलराम को एंड उन्नीस सौ तिरसठ में चुन्नी गोस्वामी को दिया गया है football में। एंड दोस्तों ये भी पूछ सकता है कि चुन्नी गोस्वामी का संबंध या तुलसी बलराम का संबंध किस खेल से है? तो football से है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश के विरुद्ध मैराडोना ने शतक का गोल किया था? तो इंग्लैंड के विरुद्ध। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। इन्होंने 22 जून 1986 में खेले गए विश्व कप football मैच के क्वार्टर फाइनल में अपना सौवां गोल इंग्लैंड के विरुद्ध किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2014 वर्ल्ड कप में किस खिलाड़ी ने को एडिडास गोल्डन बॉल football से सम्मानित किया गया था? तो लियोनेल मेसी को। किसको? लियोनेल मेसी को। दोस्तों, जैसा कि गोल्ड football में गोल्डन बूट और गोल्डन गोल्डन बॉल और गोल्डन बूट में पुरस्कार दिए जाते हैं, जैसा कि 2018 का फीफा वर्ल्ड कप जब हुआ था रूस में, तो 2018 में विश्व कप में, फीफा विश्व कप में गोल्डन बॉल लुका मोड्रिक को दिया गया जो क्रोएशिया के थे, एंड गोल्डन बूट पुरस्कार हैरी केन इंग्लैंड को प्रदान किया गया। इसको आप याद कर लीजिए, गोल्डन बॉल लुका मोड्रिक क्रोएशिया के हैं और गोल्डन बूट हैरी केन को इंग्लैंड के हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन गलत है? तो दोस्तों पहला है सॉल्ट लेक स्टेडियम कोलकाता, फिर है बाराबती स्टेडियम भुवनेश्वर, फिर है कलूर इंटरनेशनल स्टेडियम कोच्चि। दोस्तों जैसा कि सॉल्ट लेक स्टेडियम कोलकाता में ही है, ये सही है। देखिए बाराबती स्टेडियम भुवनेश्वर में नहीं है, ये कटक उड़ीसा में है, ये गलत है। जबकि कलूर इंटरनेशनल स्टेडियम कोच्चि में है, ये राइट है। तो दोस्तों यहाँ पे कौन गलत है? बाराबती स्टेडियम भुवनेश्वर में नहीं है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा, यह बाराबती स्टेडियम कटक उड़ीसा में है। तो दोस्तों football से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे उन सभी क्वेश्चंस को इस वीडियो में दिया गया है। I hope कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। सभी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट हैं। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो पर लगातार, मेरे चैनल पर लगातार बने रहिए। और यहाँ पे आपको टॉपिक वाइज, सिलेबस वाइज सभी टॉपिक मिलते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे डेली बेसिस पे मैं वीडियो आपके लिए बना सकूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।